जय हिंद दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित भार्गव Atulya एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। जय हिंद दोस्तों, मैं आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। हम यहां पर पढ़ रहे थे क्या? फिजिक्स, भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान का एक महत्वपूर्ण टॉपिक हम पढ़ चुके हैं, उसका नाम है मापन। मापन के तीन लेक्चर हो चुके हैं, उनमें आपको मैंने पूरा डिस्क्राइब में समझाया था। भौतिक राशियां, सदिश राशियां, अदिश राशियां, मूल राशियां, व्युत्पन्न राशियां, मूल मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक और मात्रक की पद्धतियां, सीजीएस, एपीएस, ऐसा ये सारी चीजें हमने पिछले लेक्चर में विस्तार पूर्वक देख ली है। अब आगे हमने देखा था मापक यंत्र, फिर देखा था राडार और सोनार, और इसके कुछ क्वेश्चन पूछे थे मैंने, तो उसके आंसर आप सभी के द्वारा कमेंट बॉक्स में दिए गए। तो ऐसे ही दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो पूरा देखिए और साथ ही साथ एक छोटा सा काम करना है, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और कमेंट में आंसर जरूर लिखना है। और साइड में एक छोटी सी घंटी बनी होगी दोस्तों, उस पर क्लिक करना है ताकि आपको क्या मिल जाए, नोटिफिकेशन कि अगला वीडियो Atulya एकेडमी का आ चुका है। समझ रहे हो दोस्तों? तो सब्सक्राइब, लाइक, घंटी का बटन, कमेंट में क्या लिखना है, आंसर, और सबसे महत्वपूर्ण बात, वीडियो को क्या करना है, पूरा देखना है और अंत में कमेंट में क्या लिखना है, आंसर। उम्मीद करता हूं आपने ये बातें ध्यान से सुनी होगी। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर नए टॉपिक के साथ, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जहां से एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन बनता ही है। थोड़ा सा प्रैक्टिकली टॉपिक है, हम इसको यहाँ पर पूरा विस्तार से पढ़ेंगे दोस्तों, हर एक चीज बताऊंगा आपको यहाँ पर गति के बारे में। बहुत बहुत ही क्या है, महत्वपूर्ण टॉपिक। बढ़ते हैं आगे यहाँ पर गति से समझना दोस्तों, हमारे आसपास सभी चीजें, हमारे आसपास सभी चीजें या तो गति की अवस्था में होती है या विराम की अवस्था में होती है। ठीक है, क्या बोला मैंने, या तो गति की अवस्था में होती है या तो विराम की अवस्था में होती है। बहुत ही बेसिक उदाहरण, चलती हुई बस किसका उदाहरण है, गति की अवस्था का उदाहरण है। वहीं बस स्टेशन पर रुकी हुई बस विराम की अवस्था का क्या है, उदाहरण। तो दो चीजें बोली मैंने यहां पर, एक होती है गति की अवस्था और एक होती है क्या, विराम की अवस्था। एक कौन सी हो गई यहां पर, गति की अवस्था, और एक कौन सी हो गई यहां पर, विराम की अवस्था।
समझना यहाँ पर गति की अवस्था और विराम की अवस्था क्या है। यदि कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु के सापेक्ष, ध्यान से सुनना, यदि कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु के सापेक्ष समय के साथ, ध्यान से सुनना, यदि कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु के सापेक्ष समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है तो इसे क्या बोलेंगे दोस्तों? गति की अवस्था। जी हाँ, ध्यान से सुनना, समय के सापेक्ष, ठीक है। तो यदि कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु के सापेक्ष समय के साथ क्या करे, अपनी स्थिति में क्या करे, परिवर्तन, तो इसे क्या बोलेंगे? गति की अवस्था। वहीं यदि कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु के सापेक्ष समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करती है तो इसे क्या बोलेंगे हम? विराम की अवस्था। ठीक है, दो चीजें हो गई यहां पर, एक गति की अवस्था और एक विराम की। एक में वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति में क्या कर रही है, परिवर्तन, लेकिन एक जगह समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं कर रही है, इसे बोलेंगे यहां पर विराम की अवस्था। बहुत ही सिंपल चीज है ये यहां पर, ठीक है। उदाहरण बता दो सर, तो चलिए उदाहरण है चलती हुई बस, किसका उदाहरण है? गति की अवस्था का। वहीं रुकी हुई बस उदाहरण है विराम की अवस्था का, ठीक है। दोनों चीजें हमें समझ में आनी चाहिए, ठीक है, एक गति की अवस्था और एक विराम। बहुत ही बेसिक है यहां पर गति का। आगे बढ़ते हैं हम यहां पर, तो दोस्तों गति के तीन प्रकार होते हैं। कितने? तीन। एक होता है एक विमीय गति, एक होता है द्विविमीय गति, और तीसरा महत्वपूर्ण सर्वाधिक क्वेश्चन बनने वाला टॉपिक है त्रिविमीय गति, या जिसे आप कहते हो थ्री डायमेंशनल। समझ में आ रही है बात? वन डी, टू डी और थ्री डी। परिभाषा बताएंगे आपको यहां पर, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इनके उदाहरण। जो सर्वाधिक क्वेश्चन कहां से बनेंगे? उदाहरण से। सीधा सा क्वेश्चन बन जाता है, प्रक्षेप्य गति किस गति का उदाहरण है? एक विमीय का, द्विविमीय का, त्रिविमीय का, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका उत्तर तभी पता चलेगा जब वीडियो को आप पूरा देखोगे, ठीक है। प्रक्षेप गति, आकाश में पतंग की गति, ये बहुत ही बेसिक सरल सरल से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो इनको हम परिभाषा के साथ साथ टेक्निकली रूप से भी देखेंगे, वन डी, टू डी और थ्री डी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर एक विमीय के साथ, किसके साथ बढ़ेंगे यहाँ पर?
एक विमीय गति के साथ, या वन डी, वन डायमेंशनल। समझ आई बात दोस्तों? एक विमीय गति समझना यहां पर, जब कोई वस्तु एक सरल रेखा में क्या कर रही हो, गति। ध्यान से समझना, जब कोई वस्तु एक सरल रेखा में क्या कर रही हो, गति, तो इसे हम यहां पर बोलेंगे एक विमीय गति या वन डायमेंशनल मोशन। क्या बोलेंगे? एक विमीय गति या वन डायमेंशनल मोशन। ठीक है, शब्द समझना, जब क्या कर रही हो, सरल रेखा में क्या कर रही हो, गति, तो इसे कहेंगे वन डायमेंशनल मोशन या एक विमीय गति। समझ आ रही है बात दोस्तों? अगला है यहां पर द्विविमीय गति। कौन सी दोस्तों? द्विविमीय गति, टू डी शब्द आ गया अगला, द्विविमीय गति या टू डी यानी टू डायमेंशनल मोशन। जब कोई वस्तु किसी तल में गति करती हो, किसमें गति करती हो? जब कोई वस्तु किसी तल में गति करती हो तो इसे हम यहां पर बोलेंगे द्विविमीय गति। अभी बोला था प्रक्षेप्य गति, कहा था ना दोस्तों, तो प्रक्षेप्य गति उदाहरण है द्विविमीय गति का। किसका उदाहरण है? द्विविमीय गति का। पुनः उदाहरण बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा। पहले क्या देख रहे हैं यहां पर? परिभाषा। तीसरी प्रमुख गति है त्रिविमीय गति, जिसे आप बोलते हो थ्री डायमेंशनल मोशन। मूवी भी देखने जाते हैं, वहां पर बोलते हैं थ्री डी मूवी लगी है। कौन सी मूवी लगी है? थ्री डी। तो आज पता चलेगा कि थ्री डी है क्या, थ्री डायमेंशनल मोशन या त्रिविमीय गति। तो जब कोई वस्तु खुले आकाश में, कहां पर? जब कोई वस्तु खुले आकाश में क्या करती हो, गति करती हो, तो इसे क्या बोलेंगे यहां पर? त्रिविमीय गति। क्या बोलेंगे? त्रिविमीय गति। सर जल्दी से उदाहरण बताओ। तो इसका बेसिक सा उदाहरण है आकाश में पतंग की गति। किसका उदाहरण है? थ्री डी का। ऊपर देख रहे हो दोस्तों, पतंग उड़ रही है, तो ये किसका उदाहरण है? थ्री डी यानी त्रिविमीय गति का। तो जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। जब वस्तु सरल रेखा में तो वन डी, जब तल में तो टू डी, और जब वस्तु आकाश में गति करे, कहां पर? आकाश में यानी खुले आकाश में गति करे, तो इसे कहेंगे त्रिविमीय गति या थ्री डी। ठीक है, बहुत ही बेसिक बताया सर, थोड़ा एग्जाम्पल वगैरह तो बताओ। तो आगे बढ़ेंगे यहां पर निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार। किसके अनुसार? निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार। तो दोस्तों इधर सीधा सीधा पढ़ा के यहां पर मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, लेकिन उसके पहले दो तीन उदाहरण सुन लो, समझो। यहां पर अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए खुले मैदान में या खेल के मैदान में फुटबॉल की गति, क्या बोला मैंने? खुले मैदान में फुटबॉल की गति किसका उदाहरण है? तो खुले मैदान में फुटबॉल की गति उदाहरण है द्विविमीय गति। ध्यान से सुन लेना, खुले मैदान में फुटबॉल का उदाहरण है किसका? द्विविमीय गति का। लिख लेते हैं यहां पर। और क्या क्या उदाहरण है सर द्विविमीय के, टू डी के? तो टू डी के उदाहरण बन जाएंगे यहां पर। एक तो फुटबॉल वाला एग्जाम्पल, ठीक है। अगला बन जाएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रक्षेप्य गति। क्या बन जाएगा उदाहरण? प्रक्षेप्य गति। अगला उदाहरण सुनना ध्यान से, वृत्तीय गति, ठीक है। तीन उदाहरण बताएं, फुटबॉल की गति खुले मैदान में, प्रक्षेप्य गति और वृत्तीय गति। ये क्या लिख दिया सर? प्रक्षेप्य गति और वृत्तीय गति। तो अगला टॉपिक ही हमारा क्या है? प्रक्षेप्य गति। लेकिन यहां पर थोड़ा सा आपको बता देता हूं, यदि हम किसी वस्तु को फेंकते हैं तो वो ऊर्ध्वाधर तल में जाकर नीचे गिर जाती है, तो इसे क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? प्रक्षेप्य गति। ये मैंने यहां पर डस्टर फेंका, ये सीधा जाएगा, फिर एक जगह रुकेगा, फिर वापस नीचे आ जाएगा। ये प्रक्षेप्य गति का क्या है? सीधा सा क्या है? उदाहरण। अगला है, हाँ एक और उदाहरण है, तो ये सीधा सा उदाहरण है प्रक्षेप्य गति का। इसमें कई सारे कॉन्सेप्ट बनते हैं, ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर तल, क्षैतिज तल, और भी बनता है उड्डयन काल। अगले टॉपिक में पूरा विस्तार से आपको बताया जाएगा। अगला उदाहरण है वृत्तीय गति। हम इसे बेसिकली समझते हैं, ये आप सभी को वृत्तीय गति का उदाहरण मैं आपको बता रहा हूं। तो ये किसका उदाहरण है? टू डी का। वहीं अब सर्वाधिक क्वेश्चन बनने वाला क्वेश्चन है कि ये क्या है दोस्तों? डिब्बी। इसे अगर मैं छोड़ूं और ये नीचे ना जाकर यहीं पर आपस में घूमती रहे, या सीधा सा उदाहरण समझो, हमारे चारों ओर वातावरण में छोटे-छोटे बारीक कण हैं, धूल के कण हैं दोस्तों। ये धूल के कण इधर उधर घूमते रहते हैं, ये धूल के कण यहां भी पहुंच जाते हैं दोस्तों, ये धूल के कण यहां भी पहुंच जाते हैं, नीचे भी आ जाते हैं, चारों तरफ क्या करते रहते हैं? गति। तो सीधा सा उदाहरण, धूल का कण वातावरण में उपस्थित धूल का कण थ्री डी का क्या है? उदाहरण। आ रही बात समझ में? वातावरण में धूल का कण किसका उदाहरण है? थ्री डी का क्या है? उदाहरण। अगला टॉपिक क्या पढ़ा रहा हूं मैं यहां पर? थ्री डी के क्या दे रहा हूं एग्जाम्पल। टू डी हमारा हो गया, अगला कौन सा एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं? थ्री डी का। समझ आ रही है बात दोस्तों? अगला, अगला प्रमुख है पतंग की गति। अभी बताया था सर आपने, किसका उदाहरण है? थ्री डायमेंशनल का। चिड़िया देखी है दोस्तों? हाँ देखी है। तो चिड़िया की गति भी कैसी होती है? थ्री डी गति। आ रही बात समझ में? तो एक सरल रेखा में चलती हुई बस वन डी का उदाहरण, एक तल में फुटबॉल की गति किसका उदाहरण? टू डी का उदाहरण। धूल का कण किसका उदाहरण? थ्री डी का उदाहरण। ठीक है, चिड़िया की गति थ्री डी, पतंग की गति थ्री डी, ये सामान्य परिभाषा में हमने देखा है। लेकिन आप सभी को मैं अगर टेक्निकली रूप से बताऊं, टेक्निकली रूप से क्या मतलब दोस्तों, तो निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार, किसके अनुसार? निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार। क्या बोला मैंने? निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार कितने अक्ष होते हैं? तीन। कितने अक्ष होते हैं दोस्तों? तीन। ठीक है, वो तीन अक्ष होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक्स अक्ष, वाई अक्ष और एक जेड अक्ष। समझना, एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष किसके अनुसार? निर्देशांक ज्यामिति बोलती है कि जब किसी वस्तु की स्थिति में एक अक्ष बदलता है, यानी एक अक्ष क्या, या तो वो एक्स हो सकता है, या तो वो वाई हो सकता है, या तो जेड। जब किसी वस्तु का एक अक्ष बदलता है, यानी केवल एक्स अक्ष बदलेगा, तो इसे क्या बोलेंगे? वन डी। ये तो आपने इजीली क्या कर दिया सर, समझा दिया। अब यहां पर आप टू डी कैसे समझाओगे? तो दोस्तों यहां पर किसका निर्माण हो रहा है? एक तल का। किसका निर्माण हो रहा है? तल का। कैसे हो रहा है समझोगे? समझना यहां पर ये बन गया दोस्तों आपका एक तल। क्या एक तल बन चुका है यहां पर? तो हाँ बन चुका है। तो याद करो टू डी में मैंने बताया था, यदि कोई वस्तु किसी तल में गति करती है तो वो किसका उदाहरण है? टू डी का। किसका उदाहरण है? टू डी का। क्या जीरो जेड और जीरो वाई एक तल का निर्माण कर रहे हैं? तो हाँ दोस्तों, ये एक तल का निर्माण कर रहे हैं। तो यहां पर टू डी का उदाहरण हमने देख लिया। अब समझना दोस्तों, क्या मैं इस एक्स को ऐसा बना सकता हूं? तो वास्तविक रूप में संभव नहीं है। तो दोस्तों एक उदाहरण से समझाऊंगा आपको। मान लो ये कौन सा अक्ष है? एक्स। ठीक है, ये सीधी रेखा एक एक्स अक्ष है, एक वाई अक्ष है, और तीसरी जो आपके पास आ रही है, आई है क्या दोस्तों? आ गई है? तो हाँ, ये तीसरा अक्ष है जेड अक्ष। तीन अक्ष मैं बना सकता हूं यहां पर दोस्तों, हाँ ये बन गया है। तो अगर किसी वस्तु एक्स, वाई और जेड के बीच में स्वतंत्र रूप से क्या करती हो, इधर उधर क्या कर रही हो, घूम रही हो, तो इसे मैं क्या कहूंगा? थ्री डी यानी थ्री डायमेंशनल। अरे वही तो है वातावरण में धूल का कण। धूल का कण क्या कर रहा है? उसके एक्स अक्ष में भी परिवर्तन हो रहा है, वाई अक्ष में भी परिवर्तन हो रहा है और जेड अक्ष में भी परिवर्तन हो रहा है। तो इसे क्या बोलेंगे? थ्री डी। आई बात समझ में?
एक बार पुनः एक और उदाहरण के साथ। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या देख रहे थे? निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार एक विमी गति, द्विविमी गति और त्रिविमी गति। यदि कोई वस्तु यहां पर स्थित है बीच में तो उसका x भी जीरो, y भी जीरो और z भी क्या होगा? जीरो। लेकिन किसी वस्तु के अगर x में क्या हो जाता है? परिवर्तन। क्या हो जाता है? X में क्या हो जाता है? परिवर्तन। तो इसे हम क्या कहेंगे? वन डी या एक विमीय गति। यदि किसी वस्तु के x और y में परिवर्तन होता है तो इसे मैं क्या कहूंगा? टू डी गति यानी द्विविमीय गति। आ रही बात समझ में? और यदि किसी वस्तु के x, y और z में परिवर्तन होगा तो ये क्या हो जाएगी? त्रिविमीय गति। आई बात समझ में? तो निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार भी हमने यहां पर देख लिया कि अगर किसी वस्तु का x अक्ष में केवल परिवर्तन होता है तो एक विमीय गति, अगर x और y में परिवर्तन होता है, x और y में या z या y में या z या x में परिवर्तन होगा तो द्विविमीय गति, या x के साथ y के साथ z या तीनों में परिवर्तन हो जाए तो क्या होगा दोस्तों? त्रिविमीय गति। समझ में आया दोस्तों? तो तुरंत अभी लाइक का बटन नीचे दिया हुआ है उसको दबाओ और दोस्तों को बोलो कि आज फिजिक्स का बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर है, आप भी देखें और उसको तुरंत क्या कर दो, शेयर, और नोट डाउन करना ना भूले। आई बात समझ में? आगे बढ़े यहाँ पर तो हमने देख चुके हैं गति की विराम की अवस्था, गति की गति की अवस्था, गति के प्रकार, एक विमीय, द्विविमीय और त्रिविमीय। आई बात समझ में? क्वेश्चन कुछ भी पूछ ले, बताओ आकाश में उड़ती हुई चिड़िया की गति, कमेंट बॉक्स में लिखो क्या आएगा इसका उत्तर। अब भी चाहिए मुझे उत्तर क्या आएगा, एक विमीय, द्विविमीय या त्रिविमीय। आई बात समझ में? आगे बढ़े हम यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है विस्थापन और दूरी। समझना, विस्थापन और दूरी से एक तो मैथमेटिकल क्वेश्चन बनते हैं यहां से, ठीक है, गणितीय रूप में बन जाते हैं या सीधा सीधा एग्जाम्पल बन जाता है। तो नया टॉपिक क्या ले रहे हैं यहां पर दोस्तों हम, विस्थापन और दूरी। बढ़ते हैं आगे यहां पर दूरी और विस्थापन के साथ। याद करो विमी सूत्र पढ़े थे हमने, हाँ पढ़े थे, एम एल टी, ठीक है, एसआई मात्रक पढ़ा था यहाँ पर, हाँ पढ़े थे, बताए थे आपने सर। सात क्या है, एसआई मात्रक। मात्रक की पद्धतियां भी आपने बताई थी, सीजीएस, एपीएस, एमकेएस और एसआई। तो इन्हीं सभी चीजों का अब बहुत ही क्या होने वाला है उपयोग। समझ रहे हो बात को? इनके बिना, पहला हमने जो टॉपिक पढ़ा था मापन, इनके बिना हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि कोई भी टॉपिक लेंगे तो उसका हम पहले तो बताएंगे ये सदिश राशि है कि अदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक क्या है, इसका विमीय सूत्र क्या है। तो ये सारी चीजें हमको यहाँ टॉपिक में बताना पड़ेगी, क्योंकि क्वेश्चन सीधा बन जाता है। बताओ दूरी का एसआई मात्रक बता दोगे क्या आ जाएगा, मीटर। ठीक है, तो बहुत इजी है, लेकिन आगे हमको और देखना है। शुरू करें यहाँ पर, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर दूरी के साथ। एक शब्द क्या है हमारा यहाँ पर, दूरी, और एक क्या है, विस्थापन। ठीक है, एक दूरी और एक विस्थापन। तो दूरी की परिभाषा आपको मैं बताऊं अगर, तो संपूर्ण लंबाई हमारे द्वारा तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई क्या कहलाएगी, दूरी। समझना क्या बोला मैंने, मार्ग की संपूर्ण लंबाई। ठीक है, दोनों में अंतर ही बताऊंगा आपको यहां पर। हमारे द्वारा या किसी वस्तु के द्वारा तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई। सर क्या आप परिभाषा परिभाषा बोल रहे हो, इसको लिख के बताओ मुझे, तो एग्जाम्पल दो तो ही मुझे समझ में आएगा। समझो, यदि कोई वस्तु ए से शुरू होती है, वो घूमते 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 नौ लखा भंवरकुआं होते हुए वापस कहाँ जाती है, चितावद में, Atulya एकेडमी में। तो ए से लेकर बी तक की संपूर्ण मार्ग की लंबाई क्या कहलाएगी, इसकी क्या कहलाएगी, दूरी। क्या कहलाएगी, दूरी। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, शब्द क्या आ रहा है यहां पर, मार्ग की संपूर्ण लंबाई ए से लेकर बी तक। आ रही बात समझ में? ठीक है, हम नौ लखा से अगर भंवरकुआं जाएंगे, भंवरकुआं से फिर आएंगे वापस कहाँ, Atulya एकेडमी। तो मैं यहां से भंवरकुआं गया, भंवरकुआं से कहाँ आया, वापस Atulya एकेडमी में। तो मेरे द्वारा तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई कितनी होगी, मान लो मैं मान लेता हूं यहां पर पांच किलोमीटर। तो मेरी संपूर्ण क्या हो गई, दूरी कितनी हो गई, पांच किलोमीटर। वहीं विस्थापन की बात की जाए तो विस्थापन में आता है प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी को ही क्या कहते हैं, विस्थापन। फर्क समझ में आया? समझो, संपूर्ण मार्ग की लंबाई वस्तु द्वारा तय किए गए संपूर्ण मार्ग की लंबाई क्या दूरी, वहीं वस्तु के प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी क्या कहलाएगी, विस्थापन। समझ में आई बात? अगर मैं Atulya एकेडमी से भंवरकुआं जाता हूं और वहां से वापस आता हूं तो मेरे द्वारा तय की गई दूरी दो किलोमीटर जाना और दो किलोमीटर आना, कितनी हो गई दूरी, चार किलोमीटर। लेकिन पूछा जाए कि मेरा विस्थापन कितना हुआ, क्या बोलोगे? चार। ऐसा नहीं है, विस्थापन तो कितना हो गया? जीरो, क्योंकि मेरा प्रारंभिक बिंदु भी Atulya Academy और अंतिम बिंदु भी क्या है? Atulya Academy. मतलब विस्थापन कितना हो गया? जीरो। मैं भलाई से घूम के आ गया, अगर मेरी दूरी पूछी जाए तो चार और अगर विस्थापन पूछा जाए तो जीरो, क्योंकि मैं जहां से चला था वापस वहीं पर आ गया। आई बात समझ में? दूरी और विस्थापन में क्यों ना एक इसका क्या हो जाए, छोटा सा क्या हो जाए, डेरिवेशन या मैथमेटिकल रूप में हम इसे देख लेते हैं, समझना, ठीक है। इसे आगे देखते हैं हम यहां पर दूरी और विस्थापन को एक क्वेश्चन से देखते हैं। क्या है दोस्तों, ये एक त्रिभुज है, हाँ एक त्रिभुज है ये, ठीक है। ए बिंदु, बी बिंदु और सी बिंदु, तीन बिंदु बना लिए हमने। अगर पूछा जाए, अगर मैं ए से लेकर सी तक जाता हूं, कहां से? ए से लेकर सी तक जाता हूं, ए से बी गया, बी से सी आया, तो मेरी कुल दूरी कितनी? तो मेरी कुल दूरी यहां पर हो जाएगी A B plus B C, ठीक है। क्या निकाला यहां पर? दूरी। लेकिन विस्थापन पूछ लिया जाए तो मेरा विस्थापन कितना हो जाएगा? ए सी, क्योंकि मैंने आपको परिभाषा में बोला था वस्तु की प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहेंगे? विस्थापन। और वस्तु के द्वारा तय किए गए संपूर्ण मार्ग की लंबाई को क्या कहेंगे? दूरी। समझो क्या होता है, कभी-कभी क्वेश्चन यहां से बन जाता है, वो क्या दे देता है, छोटा सा एक मैप बना देता है या त्रिभुज बना देता, देता है और पूछ लेता है कि बताओ यहां पर विस्थापन क्या होगा। हम तुरंत, अरे ये तो बहुत इजी है, A B plus B C, लेकिन क्वेश्चन पूछता है विस्थापन और हम करके क्या आ जाते हैं, दूरी। ये गलती हमको वहां पर नहीं करना है। आई बात समझ में? आगे बढ़े, चलिए बता दीजिए दूरी का मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर, और विस्थापन का भी क्या हो जाएगा, मीटर। आई बात समझ में? ठीक है, बहुत ही ध्यान से सुनना, इनके मात्रक भी क्या पूछे जाते हैं एग्जाम में। आ रही बात समझ में? ठीक है, आगे बढ़े हम यहाँ पर, समझ में आया इतना मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए एक चीज और देख लीजिए यहाँ पर कि दूरी अदिश राशि है कि विस्थापन अदिश राशि है, या दूरी सदिश राशि है या विस्थापन सदिश राशि है। क्या ये आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो? बताओ दोस्तों, कमेंट बॉक्स में मुझे उत्तर चाहिए। अगर पिछला वीडियो देखा होगा तो जरूर दोगे कि दूरी कैसी राशि, सदिश या अदिश, और विस्थापन कैसी राशि है, सदिश या अदिश। तुरंत कमेंट बॉक्स में क्या चाहिए, आंसर। ठीक है, देखते हैं कमेंट बॉक्स में कितने लोग सही उत्तर देते हैं। आगे बढ़े यहां पर हम, आगे बढ़ेंगे यहाँ पर दूरी और विस्थापन के बाद बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है चाल। अरे क्या टॉपिक है सर, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। कहीं बार पढ़ते आए हैं हम, चाल बराबर क्या, दूरी बटा समय। अरे ये थोड़े ना पूछेगा वो, यहाँ से क्या बनेगा क्वेश्चन। ठीक है, तो अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा चाल। तो चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। इकाई समय में तय की गई दूरी को क्या बोलेंगे, चाल। और चाल का एसआई मात्रक कोई भी एग्जाम ले लो भाई, कोई भी कांस्टेबल, एमपीएसआई, यहां तक कि एमपीपीएससी के पुराने पेपर देख लीजिए, कई बार पूछा गया है चाल का एसआई मात्रक क्या है, तो तुरंत आप बता दोगे क्या, दूरी का तो क्या बन जाएगा मीटर, और समय का क्या सेकेंड। तो चाल का एसआई मात्रक आप क्या बता दोगे यहां पर, मीटर पर सेकेंड। आ रही है बात समझ में? आगे बढ़ते हैं हम यहां पर कि ये कैसी राशि है सर बताइए। तो ये राशि है अदिश राशि। तो चाल कैसी राशि है यहां पर, अदिश राशि। और अगर पूछ लिया जाए इसका विमीय सूत्र, हमको विमीय सूत्र निकालते आता है, बहुत ही इजी है। क्या है विमीय सूत्र में, तो समझो मैंने आपको बताए थे विमीय सूत्र में तीन पद, द्रव्यमान के लिए एम, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, दूरी और विस्थापन के लिए क्या एल, और समय के लिए सेकेंड। तीनों पद लिख दूं यहां पर मैं। तो चलिए चाल का विमीय सूत्र निकालते हैं, कितना इजी है आपको यूं समझ में आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, मैंने आपको बोला था विमीय सूत्र सदैव किसमें, ब्रैकेट में लिखा जाएगा, एम एल और टी। क्या चाल में कहीं भी द्रव्यमान की बात हो रही है? बिल्कुल भी नहीं, जीरो लिख दो। क्या चाल में कहीं भी दूरी या लंबाई की बात हो रही है? हाँ, तो दूरी है तो मैं एल की घात क्या चढ़ा दूंगा, एक, एल की पावर वन। और सर समय भी है तो क्या समय की पावर वन चढ़ जाएगी? नहीं, समय की पावर टी की पावर क्या चढ़ेगी, माइनस वन। अरे इतना तो हमें आता है, अगर ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का वन। तो क्या बन गया विमीय सूत्र, M zero L one T minus one, अदिश राशि है और मात्रक क्या है, मीटर पर सेकेंड। समझ रहे हो बात को? ठीक है, ऐसा हमको आना चाहिए तब ही हमारा क्या होगा, सिलेक्शन। ये नहीं कि चाल बराबर क्या दूरी बटे समय पढ़ के चल गए। आ रही है, हर एक चीज का क्या आना चाहिए हमें, उसका सॉल्यूशन। अगर क्वेश्चन भी बन जाए यहां से तो हम उसको क्या कर सकते हैं, सॉल्व। ठीक है, आगे बढ़े हम यहां पर, चाल बता दिया आपने। ऐसे ही अगला क्या आता है हमारा वेग। क्या आएगा दोस्तों, वेग। वेग बराबर होता है विस्थापन, क्या होगा, विस्थापन बटे समय अंतराल। ठीक है, विस्थापन बटे समय अंतराल। ठीक है, अब बताओ मुझे आप सभी कमेंट बॉक्स में इसका मात्रक क्या बनेगा, ठीक है, तुरंत सोच लिया होगा सर इसका भी तो वही बनेगा क्या, मीटर पर सेकेंड, क्योंकि क्या विस्थापन को हम किसमें, मीटर में, समय को सेकेंड में। सेम टू सेम सर इसका भी क्या बन जाएगा, विमीय सूत्र M zero L one T minus one. आ रही बात समझ में? तो क्या क्या पढ़ लिया, चाल पढ़ लिया, वेग पढ़ लिया, और वेग कैसी राशि है, सदिश, और चाल कैसी राशि है, अदिश। समझे आगे? अब आगे बढ़ते हैं हम यहां पर किसके साथ बढ़ेंगे, त्वरण के साथ। अरे सर कितना इजी टॉपिक है, वेग परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं, त्वरण। तो दोस्तों समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को ही क्या बोलेंगे, त्वरण। क्या बोला मैंने, समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहेंगे हम यहां पर भाई, क्या कहेंगे, त्वरण। आ रही बात समझ में? अब बताओ कैसी राशि है, सदिश राशि है। जल्दी से बताओ क्या बन जाएगा विमीय सूत्र, मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, और क्या बन जाएगा इसका विमीय सूत्र, एम जीरो एल वन और टी की पावर माइनस टू। आ रही बात समझ में? तो क्या क्या देख लिया यहां पर, चाल, विस्थापन, दूरी, वेग, त्वरण, और क्या देखा है, विस्थापन, दूरी, चाल, और क्या देख लिया है, त्वरण। अब इतनी चीजें तो आपने बता दी, क्यों बताई, क्योंकि यहां से क्या आएगा, एक एग्जाम में सीधा सा क्या बन जाता है, क्वेश्चन। तो इतनी चीजें आज हमने यहां पर देखी, क्यों ना हम एक छोटा सा न्यूमेरिकल कर लें यहां पर दोस्तों। चलिए कर लेते हैं, छोटा सा न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल करेंगे यहां पर। यदि कोई वस्तु ए से बी तक क्या करती है, जाती है, फिर बी से सी तक, सी से डी तक और डी से ई तक पहुंचती है कितने घंटों में, पांच घंटों में। समय कितना दिया है यहां पर, पांच। ए से बीच की दूरी, बी की दूरी है चार किलोमीटर, बी से सी की दो किलोमीटर, सी से डी की है दो किलोमीटर और डी से ई की भी कितनी है, दो किलोमीटर। तो अब मुझे बताओ ए से लेकर ई तक के बीच की दूरी तुरंत बन गया होगा। अरे सर इतना सरल, चार प्लस दो प्लस दो, चार और दो छह, छह और दो आठ, आठ और दो दस। तो ए से बी तक की क्या दूरी कितनी बन जाएगी, दस। ठीक है, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए विस्थापन, यहां पे थोड़ा सा क्या बन जाएगा, कंफ्यूजन क्यों? फिर याद करो, विस्थापन प्रारंभिक एवं अंतिम बिंदु के बीच की दूरी क्या होगी? विस्थापन। तो ए से लेकर ई तक के बीच का विस्थापन, ए से लेकर ई तक का विस्थापन, तो सर ये सीधे सीधे जा रहा चार और दो छह, तो विस्थापन कितना हो गया? छह किलोमीटर। ठीक है, दूरी निकाल ली, विस्थापन, क्या हम चाल निकाल सकते हैं? इजीली निकाल सकते हैं। चाल बराबर क्या? दूरी बटा समय। दूरी कितनी है? दस, समय तो मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया, तो चाल कितनी निकल आएगी दोस्तों? पांच दूना दस। आ रही बात समझ में? हर एक चीज यहां पर आपको समझ में आना चाहिए। ऐसे ही क्या निकाल लेंगे? विस्थापन। विस्थापन नीचे कमेंट बॉक्स में आपको उत्तर देना है। समय दिया है दोस्तों और आपको क्या निकालना है? समय दिया है और विस्थापन भी दिया हुआ है। ठीक है, चलिए तो कमेंट बॉक्स में दो उत्तर चाहिए मुझे यहां पर दोस्तों आप सभी से। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपको हर एक चीज समझ में आ गई होगी। तो ऐसे ही आपको बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलते रहेंगे कहां पर? Atulya Academy के यूट्यूब चैनल पर। तो आपको क्या करना है? चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों को बोलना है कि हमारी एकेडमी के द्वारा अच्छे अच्छे लेक्चर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप सभी को वो पढ़ना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। और आप सभी व्हाट्सएप तो चलाते होंगे, तो व्हाट्सएप में एक छोटा सा निवेदन है हमारा कि व्हाट्सएप में हमारे स्टेटस जरूर डालिए, ठीक है, तभी सभी बच्चों तक इजीली चल जाएगा और सभी को यहाँ पर आपको पढ़ाई करने में क्या होगी? आसानी। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। चलिए जय हिंद दोस्तों।